हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, हमने A.O.D की फर्स्ट क्लास में इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग शुरू किया और उसमें हम लोगों ने एल्जेब्रिक फॉर्म के इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के टॉपिक्स को पढ़ा और आज हम लोग एल्जेब्रिक फॉर्म से थोड़ा आगे निकलेंगे और जैसे हम लॉगरिथम में और साइन वगैरह के क्वेश्चंस भी करेंगे, लेकिन कुछ ऐसे बेसिक्स अभी भी एल्जेब्रिक में रह गए हैं जो हमें कवर करने हैं। जैसे एक छोटा सा मैं एग्जांपल लेता हूं, क्योंकि इसमें क्या है, पावर्स आना शुरू हो जाएंगी। अब तक पावर एक अप्रोप्रिएट वेरिएबल के ऊपर था, लेकिन अब की बार पावर पूरा एक रूल बनाएगा और एक फॉर्मूला बनाएगा जो हमें यहाँ पर देखना है। जैसे मैं क्वेश्चन लेता हूं सिक्स्थ का ई पार्ट, सिक्स्थ का ई पार्ट कि मुझे भाई फंक्शन दिया गया है x प्लस वन का होल क्यूब और x माइनस थ्री का होल क्यूब, यही दिया गया है। हाँ जी, अब आपसे बोला गया कि भाई इसका इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग यानी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग निकालिए। ठीक है जी, तो पहले तो आप इसको ओपन करो, a प्लस बी का होल क्यूब, तो क्या बनेगा, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square. Same condition इसके लिए भी, a cube minus b cube minus three a square b plus three a a b square. F of x, x cube one का cube one, three x square plus three x, x cube three का cube twenty seven minus nine x square, three का स्क्वायर नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन एक्स। ठीक है भाई, अब देखो क्या है, अब क्या है, अब इसको हम अरेंज कर लेंगे, x cube three x square plus three x plus one, x cube, हाँ जी भाई, nine x square plus twenty seven x minus twenty seven, ये आ गया। इसके बाद क्या किया जाए, इसके बाद क्या किया जाए कि भाई यहाँ पर हम कुछ रूल बना सकें, हम यहाँ पर क्या बना सकें, कुछ रूल बना सकें। तो क्या रूल बनाएं, तो देखो अब यहाँ पर टर्म कौन सी आ गई है, क्यूब वाली। टर्म कौन सी आ गई है, क्यूब वाली। और क्यूब वाली टर्म का हमारा नाता नाइन्थ क्लास से है कि भाई जब भी हम नाइन्थ क्लास का अगर इस इस कंटेंट को देखें तो हमारे पास रिजल्ट यह आता है कि क्यूब वाली जब भी टर्म आपको दिखाई देगी तो आपका काम यहाँ पे बन जाता है कि कोई ऐसी वैल्यू पुट करना जिसकी वजह से ये पूरा जीरो बन जाए। ठीक है, पहले मैं इस वाले के लिए लेट करके देखता हूं, पहले वन रख के देखो, अगर वन पे जीरो बन जाता है तो इसका मतलब हम वन के लिए काम करेंगे, अगर टू पे जीरो बन जाता है तो टू पे करके देखेंगे, लेकिन वन ऐसे नहीं, वन भी रख के देखना, माइनस वन भी रख के देखना है, फिर टू भी रख के देखना, माइनस टू भी रख के देखना, जिस पे जीरो बन जाएगा वो हमारे लिए क्या होगा भाई, रिजल्ट होगा। जैसे वन रखिए, वन का क्यूब वन, तो यानी सारे प्लस के हैं तो कुछ नहीं हो रहा। माइनस वन रख के देखेंगे, चलो अगर माइनस वन रख के देखेंगे, चेक करेंगे तो ये बनेगा माइनस वन का cube minus one, minus one का square plus one, three, minus three और ये प्लस वन। तो देखो माइनस माइनस थ्री थ्री, यानी हमने क्या देखा बच्चों कि जब हम x माइनस वन रख रहे हैं, x is equal to minus one रख रहे हैं, तो हमारा काम बन रहा है, ठीक है। तो x माइनस वन अगर मैं इसमें पुट कर रहा हूं तो मेरा काम बन रहा है, और माइनस वन को उठा के इधर ले आऊंगा तो प्लस का वन हो जाएगा, ठीक है। तो क्या नहीं, इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि x plus one is the factor of this, यानी x प्लस वन क्या है, इसका फैक्टर है। ये सब काम आपको रफ में करना है और फिर इसका डिवाइड कर देना है। फिर क्या कर देना आपको, फिर आपको डिवाइड कर देना है x प्लस वन से, क्योंकि ये तो इसका फैक्टर है, और जब फैक्टर है तो इसको डिवाइड करो। तो कीजिए भाई जरा, x क्यूब है, x है, क्या चाहिए, एक्स स्क्वायर, वन से करेंगे x square, minus minus cut गया, two x square three x plus one. फिर क्या चाहिए, टू एक्स चाहिए, क्यों, क्योंकि x तो है ही, मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स स्क्वायर, वन से करेंगे टू एक्स, माइनस माइनस कट गया, x प्लस वन। अब x तो हमारे पास है ही, वन चाहिए, वन से x plus one minus minus सब कुछ कट गया जीरो। तो भाई यहाँ पे रिमाइंडर जीरो जरूर आना चाहिए, और आएगा ही आएगा, क्यों, क्योंकि हमने कंडीशन ही ऐसी पुट की है कि कट पिटा के सब क्या हो जाए, जीरो। अब मुझे एक सिंपल सी बात बताओ, आपने ये रूल तो पढ़ा ही है, a is equal to B Q upon R, इस तरीके से। तो a is equal to B Q plus R, tenth class में रूल पढ़ा था आपने कि भाई बीच वाले टर्म इन दोनों टर्म के मल्टीपल प्लस में रिमाइंडर के बराबर होते हैं, ये पढ़ा था हमने। तो देखिए ये वाला टर्म इस टाइम पे कहाँ दिखाई दे रहा है आपको, बीच में दिखाई दे रहा है। तो क्या ये वाला टर्म ये मल्टीप्लाई में ये और प्लस में जीरो, यही रहेगा कि नहीं? तो बस क्या मैं इसको लिख सकता हूं x plus one x square plus two x plus one, हाँ कि ना? भाई बिल्कुल लिख सकता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सेम केस बच्चों इसके लिए भी पुट करेंगे अब हम, सेम केस इसके लिए भी होगा। यहां भी कोई ऐसी वैल्यू रख के देखो कि हमारा काम बन जाए। चलिए पहले वन रख के देखेंगे इसके लिए, तो वन का क्यूब वन, वन का स्क्वायर वन, लेकिन नाइन, सत्ताईस माइनस सत्ताईस, तो ये क्या हुआ बच्चों, सत्ताईस से सत्ताईस तो घट जाए, लेकिन ये तो आया ही नहीं कुछ। चलो कुछ और रखते हैं अब हम, अब हम क्या रखेंगे, कुछ और रखा तो ठीक है ना, हाँ ठीक है। अब हम क्या रख के देखेंगे, वन रख के, माइनस वन रख के देखो, माइनस वन का ये और ये कितना हो जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन तो minus nine, minus one minus सत्ताईस, जो सारे माइनस में आगे छोड़ दो। अब टू रख के देखो, टू का क्यूब कितना होता है एट, टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, और फोर नाइन जा फोर, फोर नाइन थर्टी सिक्स, और ये कितना होता है फिफ्टी फोर, और ये कितना होगा ट्वेंटी सेवन। तो चौवन और आठ कितने होते हैं बच्चों, बासठ, और ये कितना हो जाएगा सात और छः तेरह, एक और तीन और छः तिरसठ है, छः और दो, कुछ गड़बड़ हो रही है। क्या है हमारे पास, x माइनस थ्री का क्यूब ही है ना, हाँ
माइनस वन है शायद आपने गलत बता दिया।
नहीं नहीं x माइनस थ्री है, x माइनस थ्री है, तो x माइनस थ्री का बन गया आपका x क्यूब, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन एक्स स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। एक मिनट क्वेश्चन चेक करना पड़ेगा, मेरे को लग रहा है कुछ क्वेश्चन में ही गलती है। नहीं x माइनस थ्री है, बिल्कुल है, x माइनस थ्री है, डेफिनेटली है। हम्म फिर तो वही पुट करके देखना पड़ेगा, टू से भी नहीं जाएगा इसका मतलब। अब हम करके देखते हैं माइनस टू, माइनस टू रख के देखो, माइनस टू रखेंगे तो कितना हो जाएगा जल्दी बताओ। माइनस टू रखेंगे तो बन जाएगा हमारा वन से ही चले आना, वन फिर बी, ठीक है। वन से पहले वन रख के देखो, वन का क्यूब वन, वन का square nine, twenty seven minus twenty seven cut रहा है, नहीं बन रही बात भाई। इसके बाद माइनस वन रख के देखो, माइनस वन माइनस वन का square minus nine minus twenty seven, सब कुछ माइनस में जा रहा भाई, नहीं बन रही बात। उसके बाद टू रख के देखो, टू का क्यूब एट, टू का स्क्वायर फोर, टू का square four, four nine thirty six, fifty four, twenty seven, ठीक है भाई। तो कितना आ जाएगा, चौवन और आठ, छः और दो बासठ, तीस, पचास और तेरह तिरसठ, नहीं बन रही बात भाई। क्या रख के देखेंगे अब, माइनस टू, माइनस टू रखेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का एट, ये हो जाएगा, तब भी थर्टी सिक्स ही रहेगा, ये हो जाएगा माइनस का फिफ्टी फोर, सब कुछ माइनस में आ गया, नहीं बन रही बात। थ्री रख के देखेंगे, थ्री का क्यूब कितना होता है भाई, ट्वेंटी सेवन, थ्री का स्क्वायर फिर नाइन, ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री से करेंगे तो कितना हो रहा है, ट्वेंटी सेवन थ्री जा। भाई ये तो नहीं बन रही बात, इसमें क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है क्या, क्वेश्चन में ही कुछ गड़बड़ लग रही है मेरे को, क्योंकि अब तक तो फैक्टर बन जाने चाहिए, तीन से आगे जाता ही नहीं है कभी। हम्म एक्स का क्यूब, थ्री का cube, a cube minus b cube plus three a square b, sorry minus three a square b और plus three a b square, ये बनती है कंडीशन।
नौ तीन सत्ताईस, क्योंकि अब तक तो फैक्टर बन जाने चाहिए थे। एक काम करो बच्चों, इसका मैं एक दूसरा मेथड करा देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे फैक्टर बन नहीं रहे। इसका मतलब ऐसा जरूर रहा होगा कि एक तो इन्होंने क्यूब वाला टर्म दे दिया फैक्टर वाला, और एक टर्म दे दिया इन्होंने नॉन फैक्टर वाला। तो अगर ये नॉन फैक्टर वाला टर्म दे दिया इन्होंने, तो अब मैं एक काम कर सकता हूँ, क्योंकि थ्री तक पुट करने पे भी फैक्टर बन नहीं रहे, तो हम एक काम करेंगे, हम इसके अंदर एक अपना शॉर्टकट मेथड लगाएँगे। कौन सा? Differentiate with respect to x. यहीं पे कर दो इसका डिफ्रेंशिएट, इसका डेरिवेटिव यहीं पे कर दो। तो मुझे तो साफ दिखाई दे रहा है ना भाई, ये कौन सा रूल लगाएगा, प्रोडक्ट रूल लगाएगा। कौन सा रूल लगाएगा? प्रोडक्ट रूल लगाएगा। तो बस बात खत्म, करो डेरिवेटिव। हाँ जी, पहले का डेरिवेटिव, पहले का डेरिवेटिव, दूसरा एज इट इज, ये तो कर सकता हूं। हाँ जी, अब पहला क्या एज इट इज, दूसरे का डेरिवेटिव, ये कर सकते हैं। अब देखो पावर आगे एक कम, ये तो कर सकते हैं। अब बन जाएगा अपना काम भाई। इसमें भी, इसमें भी ऐसे ही करो, पावर आगे एक कम, ठीक है जी। अब अगर गौर से देखोगे तो थ्री कॉमन आ जाएगा, थ्री क्या आ जाएगा कॉमन, और अंदर क्या बचेगा, x प्लस वन का whole square, x minus three का whole square, x plus one का होल क्यूब और x माइनस थ्री का होल स्क्वायर। यही बचा कि नहीं बचा? अब इसमें से भी देखना आपको कॉमन मिल जाएगा कुछ ना कुछ। क्या कॉमन मिल जाएगा गौर से देखो। हाँ जी, x प्लस वन का whole square, x plus one का होल क्यूब, छोटी पावर कौन है, स्क्वायर, कॉमन आ रहा है कि नहीं आ रहा है? जी बिल्कुल आ रहा है। अब देखो इसमें देखो, x माइनस थ्री का whole cube, x minus three का होल स्क्वायर, स्क्वायर वाली टर्म कॉमन आएगी कि नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी कॉमन। अंदर क्या बचा भाई, ये स्क्वायर था बाहर निकल गया, ये क्यूब था एक बार बच गया, हाँ कि ना भाई? ये स्क्वायर था बाहर निकल गया, ये क्यूब था एक बार बच गया, जो बच गया ठीक है, जो नहीं बचा छोड़ो। X प्लस वन का whole square, x minus three का होल स्क्वायर, यानी कि x plus x two x, तीन में से एक गया तो कितना बचेगा दो, दो कॉमन ले लो बाहर निकल जाएगा थ्री, x प्लस वन का whole square, x minus three का होल स्क्वायर, x माइनस क्या बचेगा वन, और ये कितना हो जाएगा सिक्स, x प्लस वन का whole square, x minus three का whole square, x minus one, f dash x. ये लो जी हमारे पास कंडीशन बन गई।
अब आपको अच्छे से पता है कि जब हमारे पास डेरिवेटिव आ जाए तो डेरिवेटिव आने के बाद हमारा अगला काम क्या होता है कि इसको इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग के लिए सॉल्व करें। तो हम लिखेंगे solve for, solve for strictly, strictly increasing. अगर हम बच्चे इंक्रीजिंग के लिए सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या रिजल्ट आने वाला है, देखो। हाँ जी, f dash x is greater than zero, यही वाली फंक्शन आने वाला है। F डैश एक्स कितना आपका, सिक्स एक्स प्लस वन का whole square, x minus cube का whole square, x minus one greater than zero, यही है। अच्छा, अब सिक्स यहां मल्टीप्लाई कर रहा है क्योंकि देखो ये प्लस का सिक्स है तो कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं इससे, उठा के वहां भेज दो जीरो हो जाएगा। तो क्या बचा अब आपके पास, एक्स प्लस वन का whole square, x minus three का whole square, x minus one zero, ठीक है। अब आपको बच्चों यहाँ पे क्या निकालना है, इनका सॉल्यूशन निकालना है। किस पे, नंबर लाइन पे। कैसे निकालना है ध्यान से देखेंगे बच्चों। सीधी सी बात है, अगर x प्लस वन का स्क्वायर है और मैं इसको जीरो के इक्वल रखना चाहूं तो क्या करूंगा भाई, x प्लस वन को जीरो के बराबर रख के चलो, यानी यहां पे अगर मैं माइनस वन पुट कर देता हूं तो ऑब्वियस सी बात है जीरो ही हो जाएगा। तो यानी मुझे क्या कंडीशन लेके चलनी है, हम लिखेंगे the solution, the solution, solution points are, the solution points are, हमारे लिए सॉल्यूशन पॉइंट क्या बनेगा जल्दी बता दो बच्चों, जल्दी बता दो। X प्लस वन, ठीक है, ग्रेटर देन जीरो के लिए, x minus three greater than zero के लिए, x minus one greater than zero के लिए। तो ये इधर आके माइनस वन बन जाएगा, ये इधर आके प्लस का थ्री बन जाएगा, ये इधर आके प्लस का वन बन जाएगा। इसका मतलब मेरे पास तीन पॉइंट्स आए स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के लिए, वन, थ्री और माइनस वन। नंबर लाइन पर फटाफट आ जाओ दौड़ के। ये माइनस इन्फिनिटी होता है, ये इन्फिनिटी होता है। हाँ जी, सबसे लेफ्ट में कौन दिख रहा है, माइनस वन, फिर कौन दिख रहा है, वन, फिर कौन दिख रहा है, थ्री। तो हमारे पास बच्चों ये क्रिएशन आई। अब हमें चेक करना है कि किस पे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, किस पे स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। तो ठीक है जी, हाँ जी, हम कहां पे पुट करना शुरू करेंगे, यहां पे। हम यहां पे पुट करना शुरू करेंगे, अपने आप दिख जाएगा इंक्रीज कर रहा है या डिक्रीज कर रहा है। हाँ जी, माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन के बीच में बता दो कौन सी वैल्यू आती है भाई। माइनस वन के बाद जितनी वैल्यू है सब आती है, तो हम माइनस टू उठा लेते हैं। ठीक है बच्चों, यहां माइनस टू रख के देखो, ये आपको काम रफ में करना है। माइनस टू करना, माइनस टू प्लस वन। एक बात बताऊं, एक बात बता दूं, जब भी तुम्हें किसी के ऊपर स्क्वायर दिखाई दे जाए ना, तो आपको कुछ चेक करने की जरूरत नहीं, वो प्लस ही होगा। हर हाल में क्या होगा, प्लस ही होगा। तो बस बात खत्म यार, ये तो प्लस ही दे रहा है, ये प्लस दे रहा है, बस इसमें रख के देख लो। तो यानी कि यहाँ पे माइनस टू रख के देखो, तो माइनस टू माइनस वन, तो क्या आया, माइनस थ्री। इसका मतलब क्या आ रहा है, जीरो से क्या ये बड़ा है, नहीं, तो इसका मतलब ये क्या कर रहा है, डिक्रीजिंग। क्या कर रहा है, डिक्रीजिंग। अब रख के देखो माइनस वन से वन के बीच में, माइनस वन से वन के बीच में जीरो आता है, और जीरो से बढ़िया कोई नंबर नहीं है इस दुनिया में भाई। इसमें जीरो रख दोगे, इसमें जीरो रख दोगे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जीरो प्लस वन, वन का square one, zero minus three, minus three का स्क्वायर भी नाइन। अब यहां रखो जीरो, तो जीरो माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो माइनस वन क्या हो जाएगा भाई आपका, भाई zero minus one minus one ही रहेगा, तो इसका मतलब फिर से नेगेटिव आ गया, तो यानी इसका मतलब ये भी डिक्रीजिंग। अब वन से थ्री के बीच में कुछ भी रख के देख लो, टू होता है, रखो टू प्लस वन स्क्वायर है तब भी वही रहेगा, टू माइनस थ्री स्क्वायर है तब भी वही रहेगा। यहां रख के देखो टू माइनस वन वन, तो इसका मतलब क्या हुआ, पॉजिटिव डिजिट आ गई प्लस। अब थ्री इन्फिनिटी रख के देखो, थ्री से इन्फिनिटी के बीच में चार आता है, स्क्वायर है, स्क्वायर है, चार माइनस एक थ्री है, तो मतलब ये भी क्या रहेगा, इंक्रीजिंग। तो क्या मुझे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग का पॉइंट बताने की जरूरत है? नहीं, तो बस सीधे simple strictly increasing, strictly increasing क्या रहेगा भाई, हम्म हम्म वन से थ्री यूनियन थ्री से इंफिनिटी, फिर स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग क्या रहेगा, माइनस इन्फिनिटी से minus one union minus one से वन। चलो करो फटाफट इसे, अच्छा क्वेश्चन है, नोट करो बच्चे इसको फटाफट, अच्छा क्वेश्चन है ये। हम्म नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट देखो, एट नहीं सेवन देखो पहले, या पहले एट करना चाहोगे, चलो सेवन ही कर लो यार, कोई ज्यादा टफ थोड़ी हो, वो भी आसान है, बस लॉग दिखाई देगा आपको और ज्यादा कुछ नहीं है। हाँ तो क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके सामने, y is equal to log one plus x, one plus x minus two x upon में two plus x, two x upon में टू प्लस एक्स। चलो भाई, और इसमें पहले ही बता दिया कि x ना माइनस वन से ग्रेटर है, x माइनस वन से क्या है, ग्रेटर है, तो कह रहा है इंक्रीज करो, इंक्रीजिंग बताओ इसके डोमेन के लिए। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको ये फंक्शन दिख रहा है, पहले तो हम क्या करेंगे, डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू क्या, x. तो y का बन जाएगा dy अपॉन में dx। लॉग को आप जन्म से जानते हो भाई क्या बनता है, वन अपॉन में वन प्लस एक्स। इसके बीच में क्या लगेगा, क्वोशेंट रूल। कौन सा रूल लगेगा, क्वोशेंट रूल। और क्वोशेंट रूल के बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं। टू एक्स पहले का डेरिवेटिव, दूसरा एज इट इज माइनस पहला एज इट इज, दूसरे का डेरिवेटिव अपॉन में नीचे वाले का स्क्वायर। तो d y upon d x one upon में वन प्लस एक्स, हाँ जी ये क्या बन गया एक्स, तो टू एक्स तो वन बन जाएगा, तो ये आएगा two plus x, two x, और ये क्या बन जाएगा टू तो जीरो, एक्स क्या बन जाएगा वन, टू प्लस एक्स का whole square. D y upon d x one upon one plus x minus, solve करेंगे दो दूनी चार, टू एक्स और ये माइनस का two x, two plus x का होल स्क्वायर, टू एक्स से two x cancel, d y upon d x one upon में one plus x minus four upon में टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर। ठीक है, और ओपन करना चाहते हो और ओपन कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, इसको इधर ले जाओ उसको इधर ले जाओ और सॉल्व कर लो, जितना सॉल्व करके रहोगे अच्छा रहेगा। फिर इसको इससे करोगे, हम्म, तो ऊपर वाले को सॉल्व करो, करो बच्चों ऊपर वाले को, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, टू का square four x square plus two a b, तो टू टू जा फोर एक्स, अंदर multiply minus four minus four x upon one plus x two plus x का होल स्क्वायर, फोर एक्स से फोर एक्स कट गया, फोर से फोर कट गया, तो हमारे पास बच्चों जो डोमेन तैयार होने वाला है ये देखिए, तो हमारे पास क्या डोमेन तैयार हुआ, हमारे पास डोमेन तैयार हो गया d y upon d x बराबर सब कुछ कट गया, बच गया एक्स स्क्वायर और नीचे बच गया वन प्लस एक्स और यहां बच गया टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर। अब हमें इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के लिए सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए solve for, solve for strictly increasing या सिर्फ इंक्रीजिंग, इंक्रीजिंग के लिए सॉल्व करना है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि d y and d greater than zero, तो x square one plus x two plus x का whole square greater than zero. अब मुझे एक सिंपल सी बात बताओ भाई, ये जो कंडीशन है, ये जो कंडीशन है क्या टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर, ये तो ऑब्वियस है हमेशा क्या रहेगा, ग्रेटर ही रहेगा, चाहे आप यहाँ पे कोई भी वैल्यू पुट कर लो, हर हाल में जीरो से बड़ा रहेगा ये। और यहाँ एक्स स्क्वायर पे भी कुछ भी पुट कर लो, हर हाल में बड़ा ही रहेगा ये। तो बचा कौन, ये, यानी हमें इसके लिए सॉल्व करना है। Now ये तो हमेशा ग्रेटर एक्स स्क्वायर वाले, क्योंकि मैंने क्या बताया स्क्वायर वाली टर्म ऑलवेज क्या बन जाती है, पॉजिटिव। तो हमारे पास बच गया ये one plus x greater than zero, plus का वन वहां जाके क्या हो जाएगा, माइनस का वन, प्लस का वन वहां जाके क्या हो जाएगा, माइनस का वन। इसका मतलब हमें बस इसके लिए सॉल्व करना माइनस वन के लिए। नाउ तो माइनस वन के लिए अगर नंबर लाइन पे आप शो करते हैं तो माइनस इन्फिनिटी और ये इन्फिनिटी और आपके पास एक ही नंबर है माइनस वन। चेक कीजिए कि कहां पर आपको नेगेटिव वैल्यू मिलेगी, कहां पे आपको पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी। तो अगर आप माइनस वन से माइनस इन्फिनिटी के बीच में कुछ भी पुट करते हैं, फॉर एग्जांपल माइनस टू, तो देखिए माइनस टू रखिएगा तो आपका माइनस वन आ जाएगा। It means minus में डिजिट आ रही है तो ये तो डिक्रीज कर रहा है। और अगर माइनस वन से इन्फिनिटी के बीच में कुछ भी रखते हैं, मान लो जीरो भी रखता हूं तो जीरो प्लस वन क्या होगा, वन, तो इसका मतलब पॉजिटिव दे रहा है। तो इसका मतलब इंक्रीजिंग के लिए, इंक्रीजिंग के लिए आपके पास जो इंटरवल आएगा वो आएगा माइनस वन से कहां तक बच्चों, इन्फिनिटी तक। नोट कीजिए आप इसको, नोट कीजिए, अभी तो और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं, इसको नोट कीजिए जल्दी से। चलिए और क्वेश्चंस देखते हैं बच्चों, आपने नोट कर लिया होगा। अब आपको मैं क्वेश्चन नंबर मान के चलता हूं आप एट, एट करेंगे, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है काफी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट ट्राई कीजिए, मेरी वीडियो पॉज करके आप सभी क्वेश्चन नंबर एट ट्राई कीजिए, फिर मैं क्वेश्चन नंबर एट करा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर एट था आपका कि आपको दे रखा है y is equal to x x minus two का होल स्क्वायर, ये दे रखा है, और कह रहा है कि भाई find the values of x, x की वैल्यू निकालिए, ठीक है, जिस पे वो इंक्रीज करेंगे, जिस पे वो क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे। तो हमें वो वैल्यू निकालनी है जिस पे ये क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं। चलो भाई करते हैं शुरू। हाँ जी, सबसे पहले तो आप क्या करो, इसे अंदर मल्टीप्लाई करो तो ये बन जाएगा x square minus two x ये, और अब करो differentiate with respect to x, तो ये बनेगा आपका dy अपॉन में dx और ये बनेगा आपका क्या, पहले पावर आगे एक कम, फिर अंदर वाली पार्टी का एक्स स्क्वायर का पावर आगे एक कम और टू का two, dy upon d x. इसमें से टू कॉमन निकालूँगा बच्चों तो टू इंटू टू हो जाएगा x square minus two x और यहां बचेगा x minus one, d y upon d x. ये टू टू जब फोर हो गया और बच्चों इसमें से x कॉमन निकालूँगा तो अंदर बचेगा x minus two x minus one, d y upon d x. अकेले x को मैं x माइनस जीरो लिख सकता हूं और ये कुछ इस तरीके से बन गया, ठीक है। या वन वाले को पहले रख लो, टू वाले को बाद में, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चलिए बच्चों, अब जब अब जब आपको पहली कंडीशन ये दे दी गई है, पहली कंडीशन ये दे दी गई है, तो आप आराम से इंक्रीजिंग बच्चों निकाल सकते हैं, आराम से इंक्रीजिंग निकाल सकते हैं। कैसे? नाउ इंक्रीजिंग किस प्रकार से निकालेंगे बच्चों, देखिए यहां पे ये है तो करेंगे सॉल्व फॉर इंक्रीजिंग, और जब मैं इंक्रीजिंग के लिए सॉल्व करूँगा बच्चों तो मेरे लिए कंडीशन बन जाएगी dy अपॉन में dx ग्रेटर देन जीरो, ठीक है, क्योंकि उसने खुद ही बोला है इंक्रीज के लिए सॉल्व करो, तो हमें इंक्रीज के लिए ही सॉल्व करना है। अब क्या बनाएँगे हम, अब क्या बनाएँगे, इंक्रीज के लिए सॉल्व कर रहे हैं तो four x minus zero x minus one x minus two greater than zero. अब जब ऐसा है तो प्यारे बच्चे इसको सॉल्व करो, किस हिसाब से सॉल्व करोगे? हाँ जी, नाउ एक बार इसको, एक बार इसको और एक बार इसको, तो ये आपका तो जीरो का जीरो ही रहेगा, ये आपका वन बन जाएगा, ये आपका टू बन जाएगा। नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे minus infinity zero one two infinity. अब चेक करना है कि किस पे इंक्रीज है किस पे डिक्रीज है। जीरो से माइनस इन्फिनिटी के बीच में वैल्यू है माइनस वन, वैल्यू है माइनस वन। माइनस वन अगर मैं यहाँ पे रख देता हूँ, माइनस वन अगर यहाँ पे रख देता हूँ तो माइनस वन माइनस माइनस, तो इसका मतलब तीन बार माइनस आ रहा, तो इसका मतलब वैल्यू क्या रहेगी, नेगेटिव, तो इसका मतलब ये तो डिक्रीज कर रहा है। जीरो से वन के बीच में वैल्यू आती है हाफ, जीरो से वन के बीच में वैल्यू क्या आती है, हाफ। हाफ रख के देखिए, हाफ हाफ हाफ, तो मैंने क्या देखा, यहाँ पर हाफ रख रहा हूँ तो पॉजिटिव, यहाँ पे हाफ रख रहा हूँ तो नेगेटिव, यहाँ पे हाफ रख रहा हूँ तो नेगेटिव। तो नेगेटिव कितनी बार आया, दो बार, और दो बार नेगेटिव जब आता है तो वो वापस बन जाता है पॉजिटिव। तो इट मींस जीरो से वन क्या रहेगा, इंक्रीज। अच्छा, अब वन से लेके टू तक में देखो, वन से टू में क्या आ रही है वैल्यू भाई, डेढ़, कितनी, थ्री बाय टू, तो थ्री बाय टू डेढ़, तो भाई यहाँ डेढ़ रख दोगे तो प्लस, यहाँ डेढ़ रख दोगे प्लस, लेकिन यहाँ डेढ़ रख दोगे तो माइनस। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक माइनस आ रहा है तो नेगेटिव। अगला दो से इन्फिनिटी के बीच में कुछ रख के देखो, तीन, यहाँ तीन रख दोगे कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तीन रख दोगे कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तीन रख दोगे कोई दिक्कत नहीं, तीनों में प्लस वैल्यू आ रही है, तो इसका मतलब इंक्रीज। तो इसका मतलब so increasing points, increasing interval क्या है भाई आपके, जीरो से वन यूनियन दो से इन्फिनिटी। करो, इतना सिंपल सा क्वेश्चन सही है, बस आपको थोड़ा सा सोचना है और करना है, ठीक है। कॉमन, इसमें से कॉमन। चलिए बच्चों एक और देखते हैं जरा क्वेश्चन, फोर्थ आप करके देखना, फोर्थ, ठीक है। इलेवेंथ देखो, इसके बाद इलेवेंथ क्वेश्चन देखिए बच्चों आप। इलेवेंथ में थोड़ी सी लैंग्वेज प्रॉब्लम है, थोड़ी सी लैंग्वेज प्रॉब्लम करी गई है, ठीक है। आपसे कहा गया है इलेवेंथ क्वेश्चन में, देखेंगे जरा, इलेवेंथ क्वेश्चन में आपसे कहा है कि आपके पास प्यारे बच्चों एक फंक्शन दिया गया है, यानी आपके पास एक फंक्शन दिया गया है, क्या दिया गया है, f of x is equal to x square minus x plus one. ये आपके पास एक फंक्शन है और आपसे अब की बार उल्टी चीज पूछी है, मतलब क्या, आपसे बोला गया कि भाई ये प्रूव करो कि आपको इंटरवल पहले से दे दिए माइनस वन से वन तक, कहां से कहां तक, माइनस वन से वन तक, और इस बात को प्रूव करने के लिए बोला है कि क्या इनके बीच में ना ही वो इंक्रीज कर रहे हैं ना ही वो डिक्रीज कर रहे हैं। देखो अब तक क्या बोल रहे थे, इंक्रीज और डिक्रीज दिखाओ, लेकिन आप क्या बोल रहे हैं, ना इंक्रीज होना चाहिए ना डिक्रीज होना चाहिए, दोनों बात कह रहे हैं वो। तो लो भाई अब तो समस्या आ गई, क्योंकि अब हमारे पास किस तरह का सॉल्यूशन मांगा जा रहा है, हमसे इस तरीके का सॉल्यूशन मांगा जा रहा है कि हम बताएँ, ये बताएँगे ही नहीं कि किस पे हो रहा है और किस पे नहीं हो रहा है। तो पहले हाँ पूछ रहे थे, अब ना के बारे में पूछ रहे हैं। तो आओ जरा ना के बारे में सॉल्व करते हैं। तो प्यारे बच्चों differentiate with respect to x, f dash x power आगे एक कम, एक्स वन और वन तो क्या बन जाएगा जीरो, खत्म कहानी। तो टू एक्स माइनस वन यहां तक आ गया ये। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको क्या करना है, वही solve for increasing, solve for increasing f dash x greater than zero, तो टू एक्स माइनस वन और एक्स क्या आ जाएगा वन बाय टू, एक्स क्या आ जाएगा वन बाय टू। नाउ अब हमें इंटरवल पहले से ही दे रखा है नंबर लाइन के लिए माइनस वन से वन के बीच में, है ना, ये बात पहले ही बता दी हमें। हमें जो सॉल्व करने के लिए बोला गया है वो किसके बीच में बोला गया है, माइनस वन से वन के बीच में है। और ऐसे केस में इसने ये बोला है कि ना ही इंक्रीज करना चाहिए और ना ही डिक्रीज करना चाहिए। तो ठीक है जी, ऐसे केस में हम करके देखेंगे, कोई दिक्कत नहीं हमें। हम इसमें रख के देखते हैं कि इंक्रीज और डिक्रीज करता है कि नहीं। ठीक है, चलो माइनस वन से वन बाय टू के बीच में कुछ भी रख के देखो तो जीरो आता है। रखना जरा यहाँ पे जीरो, भाई माइनस वन जीरो और ये माइनस वन। अब देखो कंडीशन क्या है, कंडीशन क्या है कि यहां पर हम वैल्यू क्या रख रहे हैं, वैल्यू रख रहे हैं भाई क्या, छोटी। तो भाई यहां पे अगर छोटी रख रहे हैं तो वैल्यू तो बड़ी हो जानी चाहिए थी, जीरो रख रहे थे या माइनस वन रख रहे थे, तो मतलब क्या हुआ कि सबसे पहली बात इंक्रीजिंग के लिए चेक कर रहे हैं हम, हम ये चेक कर रहे हैं कि इसके बीच में वैल्यू इंक्रीज करेगी कि नहीं। पहले इंक्रीज के लिए चेक करो भाई, माइनस वन से वन बाय टू, ध्यान से सुनना मैं क्या कर रहा हूँ। पहले हम किसके लिए सॉल्व कर रहे हैं, इंक्रीज के लिए, तो सॉल्व करो माइनस वन से वन बाय टू के बीच में जीरो, तो जीरो जीरो पुट करते ही माइनस वन आ गया, तो क्या इंक्रीज कर रहा है, नहीं। चलो यहाँ चेक करते हैं, वन बाय टू से वन के बीच में ये करते हैं तो क्या आता है भाई, वन बाय टू से वन के बीच में वन बाय थ्री, क्या आता है वन बाय थ्री, तो वन बाय थ्री रख के देखते हैं, तो वन बाय थ्री रखेंगे टू बाय थ्री, तो तब भी माइनस नेगेटिव आ रहा है। देखो अगर मैं यहाँ पे वन बाय थ्री रख दूं तब भी ये क्या आ रहा है भाई, two by three minus one, solve करके देख लो माइनस वन बाय थ्री आ रहा है, यानी अभी भी क्या आया नेगेटिव। यानी जब मैं इंक्रीजिंग के लिए सॉल्व कर रहा हूं तब भी नहीं हो रहा। ठीक है, अब मैं एक बार क्या करूंगा भाई, डिक्रीजिंग के लिए, डिक्रीजिंग के लिए सॉल्व करूंगा, मतलब इससे छोटा इस टाइप से, मतलब इनसे ऐसे कुछ इस टाइप का ले लूंगा मैं, टू एक्स माइनस वन ऐसे, ये ले लेता हूं भाई, डिक्रीजिंग के लिए तो यही होगा ना, जीरो से छोटा आना चाहिए। चलो अब क्या करेंगे डिक्रीजिंग के लिए, फिर से रख के देख लो, माइनस वन से भाई माइनस वन से वन बाय टू के बीच में क्या रख रहे थे, जीरो। तो भाई यहाँ पे जीरो रखा, यहाँ पे क्या रखा हमने, जीरो रखा, तो जीरो रखते ही क्या हो गया, आ, तो भाई पहली कंडीशन सेटिस्फाई, ठीक है, पहली कंडीशन सेटिस्फाई। लेकिन अब इसमें रख के देखेंगे, अब चेक करते हैं होता है कि नहीं, ठीक है। अब चेक करो तो यहाँ पे भाई वन बाय टू से वन के बीच में क्या रख के देखा हमने, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट बच्चों, अरे गलत पुट कर दिया, यहाँ पे थ्री बाय फोर पुट करना है, वन बाय थ्री तो और छोटा होता है, सॉरी बच्चों, थ्री बाय फोर रखा हुआ है, थ्री बाय फोर तो कितना हो जाएगा, कट के दो डेढ़, और ये कट के कितना हो जाएगा हाफ। तो मतलब क्या हो रहा है, हमने क्या देखा, एक कंडीशन सेटिस्फाई, एक कंडीशन नॉट सेटिस्फाई. फिर दूसरे में भी रख के देखो डिक्रीजिंग के लिए, डिक्रीजिंग में यहां रखा तो सेटिस्फाई हुआ था, अब यहां के रख के देखो थ्री बाय फोर, हाँ जी थ्री बाय फोर कट गया दो, और ये कितना आ गया भाई हाफ, और ये जीरो से बड़ा, तो यानी क्या ये भी क्या आया नॉट सेटिस्फाई. मतलब हमने क्या देखा कि जब मैंने माइनस वन से वन बाय टू के बीच में कुछ रख रहा हूं तो सेटिस्फाई कर रहा है, लेकिन वन बाय टू से वन के बीच में रख रहा हूं तो नॉट सेटिस्फाई कर रहा है। तो हम यहां पे लिखेंगे ये बात, हम यहां पे ये लिखेंगे, हम यहां पे लिखेंगे लिखेंगे none of the value, none of the value is satisfied, satisfied, none of the value is satisfied between, between 1 by 2 to 1, 1 by 2 to 1. So, so there is, there is no, no increasing, no increasing or decreasing, no increasing or decreasing points, there is points for this function, for this function. तो बच्चों ये आंसर है आपका कि भाई क्या, जब हम लोग भाई एक बटा दो और एक के बीच में कोई भी वैल्यू रख रहे हैं तो ना वो इंक्रीज के लिए सॉल्व कर पा रहा है और ना वो डिक्रीज के लिए सॉल्व कर पा रहा है। इस वजह से ये फंक्शन ना ही इंक्रीजिंग के लिए और ना ही डिक्रीजिंग के लिए सॉल्व कर पा रहा है। मतलब एक कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है लेकिन दूसरी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है। नोट करो इसे, नोट करो। इसके बाद बच्चों क्वेश्चन नंबर 18 आपको खुद करना है, ये आराम से कर सकते हो आप, ठीक है। फिर आपको यही ऐसा सेम क्वेश्चन दे रहा हूं मैं, क्वेश्चन नंबर 15, 15, बस ये करना है आपको घर से, ठीक है, ये करना है और बाकी एमएल से ट्राई करना। नेक्स्ट क्लास में साइन टर्म वाले जितने भी, मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म वाले जितने भी क्वेश्चन होंगे, ये सारे क्वेश्चन बच्चों आपको करा दिए जाएँगे, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं नए क्वेश्चंस के साथ।